तो दोस्तों, आज अगस्त की उनतीस तारीख है और आज का जो ये वीडियो है ये बहुत खूबसूरत सी एक परमानेंट फूलों वाली बेल पर, ऐसी बेल जो गमलों के लिए परफेक्ट रहती है। देखिएगा यहाँ पर मैंने इस बेल को आ, एक कह लीजिए कि मिट्टी के 10 इंच के गमले में ग्रो किया है और ये परमानेंट है, पिछले लगभग कह लीजिए तीन साढ़े तीन साल से है मेरे पास। और इस तरह से अगर आपको इसका रूट स्टॉक दिखाऊं, ये देखिए आपको इसी से आइडिया होगा इसमें क्या रहता है। कुछ कुछ धीरे धीरे ब्रांचेज इस तरह से सूखने लगती हैं, फिर दोबारा से नई जो शूट्स हैं वो रूट स्टॉक में से निकल कर आ जाती हैं। तो ये टाइमली जो है वो ग्रो करती रहती है और मानसून के बाद का सीज़न या मानसून का सीज़न इसके खिलने का सीज़न रहता है। वैसे तो बहुत से दोस्तों ने इसको पहचान ही लिया होगा। इस तरह से इसमें सफ़ेद रंग में छोटे छोटे फूल आते हैं, लेकिन क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहती है, गुच्छों में निकल कर आते हैं। यहाँ पर ये आपको एक क्रीपर की तरह ग्रो होती हुई दिखाई देगी, लेकिन अगर आप इसको थोड़ी सी कुछ सपोर्ट दीजिएगा तो ये एक क्लाइंबर की तरह बहुत अच्छे से ग्रो करती है। तो मतलब सपोर्ट की ज़रूरत रहती है, ट्रेलिस की ज़रूरत रहती है। चलिए इसके नाम की बात करते हैं, क्या बोलते हैं इसको। देखिए ये रंजाई की बेल रहती है, इसको क्लीमेटिस रंजाई बोलते हैं, रंजाई या क्लीमेटिस के नाम से नर्सरी पर मिल जाती है। तो ये देखिए मैं दूर से दिखाता हूँ, ये मेरा एक प्रॉपर प्लांट है जो पिछले तीन साल से है मेरे पास। क्या होता है कि सर्दी बहुत ज़्यादा जब पड़ती है तो ये पौधा थोड़ा सा स्ट्रेस में आ जाता है, सूख जाता है। जब गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है तब भी ये पौधे की जो ब्रांचेज हैं थोड़ी ड्राई होती हैं। लेकिन बहुत से कमेंट्स आए थे क्या ये पौधा सर्वाइव करता है नहीं करता। तो बिल्कुल देखिएगा, जब मैं इसको नर्सरी से लेकर आया था तो ये लाल रंग की मिट्टी के अंदर था, मतलब पुणे की जो रेड सॉइल रहती है, पुणे का एक प्लांट था, पुणे से नर्सरी पर आया था और उस प्लांट को मैंने परचेज़ किया था। तो मैंने उसके टाइम पर ही रेड सॉइल के साथ जो ये दूसरी मिट्टी है अपने यहाँ की लोकल मिट्टी, इसको मिलाकर लगा दिया था, मिट्टी और खाद इसके अंदर मिक्स की थी। तो तीन चीज़ें हैं, मिट्टी, खाद और सैंड या रेत। तो लाल मिट्टी में ऑलरेडी जो रेत है, जो सैंड है, वो मौजूद रहती है, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा इसमें कोई रेत का इस्तेमाल नहीं करना पड़ा। बस हाँ, ये देखना है आपको कि जब भी आप मिट्टी तैयार कीजिएगा, मिट्टी वेल ड्रेन्ड रहनी चाहिए, पानी खड़ा ना हो बहुत देर तक, पानी जो है वो कुछ सेकंड्स के बाद जो है वो ड्रेन आउट होना बहुत ज़रूरी रहता है। अभी देखिए यहाँ पर इसमें गुच्छे गुच्छे बहुत जगह पर फूल आ रहे हैं। तो इसको आप क्या रहता है इसमें पौधे में कि ये खुद ब खुद किसी चीज़ की सपोर्ट मिलते ही उस पर जो है वो चढ़ना स्टार्ट हो जाता है किसी बेल की तरह। जैसे आप घिए की बेल लगाते हैं, तोरी की बेल लगाते हैं, तो इस तरह से ये खुद से जो है उस पर एक घेरा बना लेता है, राउंड शेप में जो है वो चढ़ना स्टार्ट हो जाता है। इसलिए क्लाइंबर के तौर पर आप इसको बहुत आसानी के साथ जो है वो चढ़ा सकते हैं। मतलब अगर मैं इस वाले पिलर के पास इसको जो है वो प्लेस कर दूँ तो यहाँ पर ये बहुत आसानी से ऊपर की तरफ चढ़ जाएगा। उसके लिए क्या है, मुझे थोड़े से बड़े गमले का भी इस्तेमाल करना होगा। बात करते हैं सनलाइट रिक्वायरमेंट की, तो इस पौधे की जो मैं एक्चुअल में इसको देता हूँ, वैसे तो ये सेमी शेड में बहुत अच्छे से ग्रो करती है, पर मैं इसको फुल सनलाइट देता हूँ। तो वहाँ पर सामने स्टैंड पर ये पौधा लगभग पिछले एक साल से वहाँ पर है और पिछले दो साल से ये नीचे फर्स्ट फ्लोर पर था, तो अभी एक साल से पूरी खुली धूप में है, जहाँ पर इसको लगभग गर्मी की 45 डिग्री की जो धूप है वो भी मिली। उस समय पर थोड़ा सा इसमें सनबर्न की समस्या आई, इसकी पत्तियाँ जलने लगी। एक दो कमेंट्स आए थे पत्तियों की ट्रिमिंग या लीव्स की ट्रिमिंग कैसे की जाती है। देखिए इसमें साइड में इस तरह से शूट्स निकल कर आती हैं और इन शूट्स के साइड में ही इस तरह से ये गुच्छे में फूल आते हैं। तो ट्रिमिंग के लिए ये साइड से जो लीव्स रहती हैं, इसको जब भी ये जलने लगती हैं या सूखने लगती हैं, इनको कट कर देना बहुत ज़रूरी रहता है। रिपोर्टिंग की बात करूं, देखिए आपके सामने ही है कि इस गमले में लगाया और पिछले तीन साल से केवल एक ही बार मैंने इसको रिपोर्ट किया है। बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग की डिमांड नहीं करता, मतलब जो रूट्स हैं वो धीरे धीरे ग्रो करती है। तो अभी ये देखिए नीचे तक इस पौधे में बहुत से फूल आ रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर बहुत सी कलियाँ, और अभी इसका जो खिलने का मौसम है ये मानसून के टाइम के जस्ट बाद या मानसून की स्टार्टिंग में कह लीजिए, ये कुछ जगहों पर मानसून की स्टार्टिंग में शुरू हो जाएगा, कुछ में मानसून के एंड में जो है वो खिलने लगेगी। और बहुत ज़्यादा सर्दी जब तक नहीं पड़ेगी खिलती जाएगी, फिर दोबारा से ये पौधा जो है वो अक्सर फरवरी और मार्च में खिलने लगता है। मतलब मॉडरेट क्लाइमेट इसको फ्लावरिंग के लिए जो है वो बहुत पसंद रहता है। बात करें अगर इंसेक्ट या पेस्ट की, तो इस पौधे पर कोई भी अभी तक मैंने पिछले तीन साढ़े तीन साल में कोई भी इंसेक्ट या पेस्ट का जो अटैक है वो नहीं देखा। तो इस तरह से जैसे मैं बता रहा था, ये देखिए यहाँ से इस तरह से एक शूट निकल कर आती है, एक फ्लावरिंग शूट, उसमें से फ्लावर्स निकल कर आते हैं। देखिए यहाँ से क्लियरली विजिबल होगा। और इसी के साइड में यहाँ पर कुछ पत्तियाँ थी जो पूरी तरह से झुलस गई थी। ये इस तरह से देखिए मैंने इसकी जो पत्तियाँ हैं वो रिमूव कर दी। तो ये ट्रिमिंग का तरीका रहता है। अगर आपकी बेल बहुत लंबी हो जाए तो आप इसको नीचे से भी कट कर सकते हैं आप चाहें तो, लेकिन सपोर्ट देकर अगर आप चढ़ाना चाहते हैं तो साइड से कटिंग कीजिएगा, बहुत सुंदर सी एक शेप जो है वो डेवलप करती जाएगी। ये तो हुई क्लाइमेट की बात। अगर आपने धूप में प्लेस करना है तो धूप में प्लेस कर लीजिए, सेमी शेड भी रख सकते हैं, मिट्टी हल्की सी नमी मेंटेन करे, बहुत ज़्यादा पानी ना होल्ड करे, वेल ड्रेन्ड सॉइल रहे। अब लास्ट में बात करते हैं कि इसको फर्टिलाइज़र की क्या ज़रूरत है, किस तरह का फर्टिलाइज़र देना चाहिए, देना चाहिए नहीं देना चाहिए। तो बिल्कुल ये देखिएगा, ये जो बेल रहती है, अगर आप हैवी फ्लावरिंग चाहते हैं, वैसे तो कोई बहुत ज़्यादा ये फर्टिलाइज़र डिमांड नहीं करती, फिर भी अगर आपके पौधे में अगर फूल नहीं आते तो क्या करना है आपको, आपको केवल एक काम करना है, आपको जब भी फ्लावरिंग का सीज़न स्टार्ट होता है, मतलब मानसून के बाद का सीज़न, जैसे मैंने बताया कि मानसून के बाद ये अच्छे से खिलने लगती है। देखिएगा इसमें अभी क्या है, ये आपस में एक दूसरे में गुथने लगे हैं ये। तो जब भी ये खिलना स्टार्ट होती है उस समय पर अगर आपके इस सीज़न में, मतलब ख़ासतौर पर अगस्त सितंबर में फूल नहीं आते, तो आपको क्या करना है, केवल ज़ीरो बावन चौंतीस एन पी के या एन पी के उन्नीस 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 जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जो भी सीड शॉप से ईजिली मिल जाए, आप उसका और साथ में कोई अच्छा माइक्रोन्यूट्रिएंट या एप्सम सोल्ट, जिसका कि क्वांटिटी अगर रेशियो की बात करूं तो एक लीटर पानी में दो ग्राम एन पी के और केवल एक gram Epsom salt magnesium sulphate जो रहता है इजीली सीड शॉप से या मेडिकल स्टोर से मिल जाता है, उसको मिक्सचर करके अच्छे से मिला लीजिए पानी के अंदर और पौधे को शॉवर कर दीजिए, सुबह सुबह के समय अच्छे से नहला दीजिए।
तो वो एक चीज़ बहुत बढ़िया रहती है इन पौधों की ओवरऑल फ्लावरिंग के लिए, ग्रोथ के लिए, वो सफिशिएंट रहता है। बस उसके अलावा इस पौधे में कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं रहती, बस आप कभी कभार रिपोर्टिंग कीजिए, वो सफिशिएंट रहता है और अच्छी धूप दीजिए। तो बस दोस्तों ये थी इस क्लीमेटिस या रंजाई के बारे में जानकारी आज की इस वीडियो में। इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.